Hey guys, welcome back to my YouTube channel Stitch by Radhika. उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Naira Cut kurti की कटिंग एंड stitching. तो यहाँ पे जो है मैंने लिया हुआ है जॉर्जेट, जिसको मैंने लिया है ढाई मीटर के करीब, थोड़ा बहुत कम है। और यहाँ पे जो है मैंने लिया है अस्तर, जो कि मैं केवल टॉप पार्ट में लगाने वाली हूँ, ठीक है। नीचे की साइड ऐसा ही रहेगा। तो गाइज़, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप इस चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल बटन पर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरी जो भी वीडियो होगी वो आप तक पहुँच जाएगी। तो यहाँ पर जो है मैंने इस तरीके से जो हमारा अस्तर था उसको हम सबसे पहले कट कर लेंगे। तो मैंने इसको डबल फोल्ड किया हुआ है इस तरीके से, और यहाँ पर जो है हम फ्रंट और बैक पार्ट दोनों ही कट कर रहे हैं। तो हमने इसको फोर फोल्ड कर लिया है, ठीक है। तो मैं अगर इसकी चौड़ाई की बात करूँ तो चौड़ाई ली है मैंने इसे दस इंच, ये आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग लीजिएगा, ठीक है। तो लंबाई जो है वो मैंने ली है पंद्रह इंच, जो भी एक्स्ट्रा है उसको हम निकाल देंगे। अब जो है हम यहाँ पे ले ले रहे हैं मुड्डे का मेज़रमेंट। तो मुड्डे जो है वो है साढ़े पाँच इंच। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पे आर्म होल की लंबाई, तो जो कि है सिक्स इंच। पॉइंट भर का मार्जिन हम ले लेंगे, तो हमारा सिक्स पॉइंट टू पे जो है हम निशान लगा लेंगे इसे। एंड इसके बाद जो है हम इस तरीके से एक बॉक्स बना लेंगे। अच्छा जी, तो अब हम कर लेते हैं चेस्ट का मेज़रमेंट। चेस्ट है हमारा थर्टी टू इंच, थर्टी टू का हम फोर पार्ट लेंगे तो आएगा हमारा एट इंच। इसी तरीके से हम कमर का ले लेंगे। कमर है हमारी ट्वेंटी एट इंच, फोर पार्ट करेंगे तो आएगा हमारा सेवन इंच। तो ये हो गया हमारा फिटिंग का निशान। अच्छा जी, अब हम इसमें ऐड करना है हमें मार्जिन। तो आप जितना भी चाहें एक इंच, सवा इंच, डेढ़ इंच, जो भी आपको मार्जिन रखना है वो आप मार्जिन ऐड कर लीजिए। मैंने एक इंच मार्जिन लिया है। उसके साथ ही साथ मैं कमर वाली साइड जो है वो सवा इंच मैं यहाँ पे प्लेट के लिए एक्स्ट्रा ले रही हूँ, ठीक है। अब हम जो है यहाँ पे लाइन को स्ट्रेट कर देंगे। अब हम यहाँ पे आर्म होल की गोलाई दे लेंगे, जो कि मैं दे रही हूँ सवा इंच पे। आप इसे साइज़ के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एंड फाइनली हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो जो हमने निशान लगाए हैं बस उसी पे मैंने कटिंग कर ली है। अच्छा जी, तो यहाँ पे देखिए अब दोनों पार्ट जो है हमारे इस तरीके से कट हो चुके हैं। एक इसमें फ्रंट पार्ट है और एक है हमारा बैक पार्ट। अब इसी को हम क्या करेंगे, जो हमारा मेन फैब्रिक है उस पर रख के हम इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से जो है हमारा मेन फैब्रिक उसको भी हमने कट कर लिया है। तो यहाँ पे इस तरीके से जो है मैंने दोनों पार्ट जो है हमने मेन फैब्रिक पे रख के कट कर लिया है। तो यहाँ पर जो है हम जो फ्रंट पार्ट में नेक कट करेंगे आपको ध्यान रखना है वही हम बैक में कट करने वाले हैं। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे फ्रंट पे ही कट करके दिखाऊंगी, बैक वाला है सेम वैसा ही कटना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट में क्या करेंगे, यहाँ पे आधा इंच की जो हम इस तरीके से गहराई दे देंगे। एंड उसके बाद जो है हम यहाँ पे नेक जो है इसका मेजरमेंट कर लेते हैं। तो नेक की चौड़ाई जो रखनी है वो रखनी है हमें तीन इंच। लंबाई की बात करें तो वो मैं रख रही हूँ साढ़े तीन इंच।
एंड इसके बाद हम एक बॉक्स बना के इसको हम गोलाई दे लेंगे। यहाँ पे चौक जो थी वो चल नहीं रही थी एंड बहुत ही ज़्यादा हल्की थी, तो जो कि वीडियो में नहीं आ रही है शायद, मुझे लग रहा है, बट कोई नहीं। बस आपको यहाँ पे साढ़े तीन इंच पे निशान लगाना है लंबाई का और उसके बाद इसको गोलाई दे के इसे कट करना है सिंपली। ओके एंड इसी तरीके से हमें बैक वाला जो नेक है वो हमें कट करना है, बट वो थोड़ा डीप रहेगा, चौड़ाई वो सेम ही रहेगी इसकी, ठीक है। तो इसी तरीके से हमें जो है वो बैक वाला पार्ट भी कट कर लेना है और उसमें कुछ भी चेंज नहीं करना है। तो फ्रंट और बैक पार्ट कट होने के बाद हमारी आती है स्लीव्स की बारी। तो यहाँ पर जो है स्लीव्स की अगर मैं लेंथ की बात करूँ तो यहाँ पर जो है वो प्लेटों वाली मैं स्लीव रख रही हूँ, मतलब चुन्नटों वाली, सॉरी। तो जो नीचे के साइड जो चुन्नटें आ जाती हैं थोड़ी सी, उस टाइप की रख रही हूँ। तो मैं काफ़ी लंबी कट कर रही हूँ इसे। तो अगर मैं इसकी लंबाई की बात करूँ तो गाइस सबसे पहले मैं आपको देख सकते हैं यहाँ पे एक किन्नी बनी हुई है। तो इसको जो है मैं यहाँ पे इसके लिए कोई भी एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं लूँगी फोल्ड करने के लिए। तो मैं यहाँ पे वहाँ से जो है मैंने टोटल लेंथ ली है वो है यहाँ पे साढ़े छब्बीस इंच, जिसमें से हमारा हाफ इंच जो है वो जॉइंट में चला जाएगा। तो अब तैयार रहेगी हमारी ये छब्बीस इंच, ठीक है। तो हम इस तरीके से यहाँ पे निशान लगा लेंगे। अच्छा जी, तो हम नीचे वाली जो साइड है वहाँ पे हम इस तरीके से तीन इंच पे निशान लगा के यहाँ पर जो है इस तरीके से इसको शेप दे देंगे। हम जो लंबी वाली जो स्लीव्स बनाते हैं उसमें हमारा यही रहता है, नीचे की साइड हमें तीन साढ़े तीन तक मतलब साढ़े चार तक चल जाता है, ठीक है। ये आपके अकॉर्डिंग है कि आप किस साइज़ का बना रहे हैं। एंड कम से कम जो है वो तीन इंच ही रहता है उस साइड, ठीक है। एंड इस साइड जो है आपकी जो भी फिटिंग है उसमें आप एक्स्ट्रा मार्जिन ऐड करके वहाँ पे निशान लगा के इस तरीके से हम शेप दे देंगे। तो ये सिंपली हमारी जो है स्लीव्स कट हो जाएंगी। अच्छा जी, तो हमारी स्लीव्स जो है वो हो चुकी हैं बिल्कुल तैयार, मतलब कट के तैयार हो चुकी हैं, अभी वैसे तैयार नहीं है। अच्छा, अब हम करेंगे हमारे बॉटम पार्ट की कटिंग। तो आप देख सकते हैं ये मैंने फोर फोल्ड लिया हुआ है, ठीक है जी। अगर इसकी लंबाई की बात करें तो लंबाई जो है ये इसकी हम लंबाई लेते हैं जो हमारा टॉप पार्ट होता है, यानी कि जो आपने ऊपर वाले पार्ट कट किए हुए हैं वो मैंने किए थे चौदह इंच तैयार थे वो मेरे। तो चौदह इंच मैंने माइनस करके जो भी आपकी टोटल लेंथ है वो आपको टोटल लेंथ ले लेनी है। एंड उसमें जो है यहाँ पे मैं आधा इंच प्लस करूँगी क्योंकि मुझे नीचे वाली साइड है वो फोल्ड नहीं करना है। अगर आपको नीचे साइड फोल्ड करना है तो आपको यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो मैंने यहाँ पे लिया है फोर्टी सिक्स इंच यानी छियालीस इंच, जिसमें से मैंने तैयार आ जाएगा हमारा साढ़े पैंतालीस इंच का, ठीक है। चौड़ाई की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साढ़े चौदह इंच है। आप इसको जितना चाहें उतना बढ़ा सकते हैं, जितना आपको घेर चाहिए, जितनी आपको प्लेटें डालनी है उतना आप इसको बढ़ा सकते हैं, ठीक है जी। तो मेरे पास ये कपड़ा थोड़ा कम था क्योंकि उन्होंने ढाई मीटर से भी कम कपड़ा दिया था, तो मैंने ध्यान नहीं दिया, तो इसलिए थोड़ी कम प्लेटें बनी इसमें।
तो बस आपको इतना ध्यान रखना है, ठीक है जी। तो यहाँ पर जो है हमारे बॉटम पार्ट की भी कटिंग हो चुकी है। तो ये रहा स्लीव्स की कटिंग और ये रही हमारी टॉप पार्ट की कटिंग एंड ये रहा हमारे बॉटम पार्ट की कटिंग, ठीक है जी। अब इसको करते हैं स्टिच। तो देखिए स्टिच करने के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले जो है हमारा मेन फैब्रिक है इसको इस तरीके से नीचे रख लिया है और इसके बाद जो हम सिलाई लगाएंगे वो लगाएंगे गले की साइड एंड मुड्डे की साइड, ठीक है। तो मैंने इस तरीके से जो रख लिया है कपड़ा और इसको जो है पाव इंच का मार्जिन लेते हुए मुड्डे अटैच करेंगे और हमारा जो गला है उसमें हमें राउंड सिलाई लगा लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सिलाई को कंप्लीट कर लिया है। केवल आपको ये तीन साइड ही लगानी है, यानी दोनों मुड्डे और हमारा जो नेक है वो, ठीक है। एंड इसके बाद जो है हम इस तरीके से इसको दूसरी साइड के लिए पलट लेंगे। इससे हमारा जो नेक है वो तैयार हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं नेक को बुकरम पे बनाना तो आप वो भी प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं, ठीक है जी। तो मैंने इसे ईजिली इस तरीके से बना लिया है और बाकी जो कपड़ा है इसको हम ज्वाइन कर लेंगे हमारे मेन फैब्रिक से। तो इस तरीके से जो हमारा मेन फैब्रिक है वो हमारे अस्तर से ज्वाइंट हो जाएगा चारों तरफ से। तो हमारा फ्रंट पार्ट इस तरीके से हो जाएगा रेडी। एंड इसी तरीके से हमें जो बैक पार्ट है वो तैयार करना है, ठीक है। एंड उसके बाद जो है मैंने यहाँ पे प्लेटें डाल रखी हैं जो कि करीब पाँच या साढ़े पाँच इंच की आप रख सकते हैं। गैप की बात करें तो आप यहाँ पे सात इंच का गैप रख सकते हैं। तो हमारा ये रहा हमारा फ्रंट पार्ट जो कि मैंने तैयार कर लिया है। इस पर भी मैंने प्लेटें डाल दी हैं। अब हमें क्या करना है, हमारा जो फ्रंट पार्ट है उसको सीधा रखेंगे, बैक पार्ट जो है उस पर वो हमें उल्टा करके रखना है एंड जो मुड्डे हैं इसको हम अटैच कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे मुड्डों पे सिलाई लगा ली है। अब इसको हम सीधा कर लेंगे। अब हमें इस पर अटैच करनी है हमारी स्लीव्स को। तो यहाँ पर जो है हम स्लीव्स को यहाँ पे अटैच कर लेंगे। स्लीव्स अटैच करते टाइम आपको ध्यान रखना है कि हमें जो स्लीव्स होती है हमारी वो हमें फ्रंट साइड जो आती है वहाँ पर हमें छाट लगाना है, उसके बाद ही हमें इसको अटैच करना है, ठीक है। तो मैंने जो स्लीव्स हैं इसको अटैच कर लिया है एंड फाइनली हमारा जो टॉप पार्ट है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो आप देख सकते हैं। बस हमें यहाँ पे क्या करना है, अब हमें बॉटम पार्ट इसको अटैच करना है। तो देखिए बॉटम पार्ट में जो हमने फोर फोल्ड किया था, अब हमें क्या करना है, उसे बीच में से जॉइंट जो था उसको अलग कर लेंगे और वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, एक पार्ट जो है हमारा फ्रंट में जाएगा, एक पार्ट हमारा बैक में जाएगा, क्योंकि ये दोनों साइड अलग अलग होता है। ज्वाइन करने के लिए हमें क्या करेंगे, यहाँ पे केवल बीच में प्लेट डालनी है, साइड से एक एक इंच करीब जितने भी आपकी फिटिंग के लिए हो उतना आपको छोड़ देना है, यानी उतना साइड जो आपको प्लेन रखना है। एंड जो प्लेट डालना स्टार्ट करेंगे वो हम एक एक इंच छोड़ के ही डालेंगे। इससे क्या होगा, हम जब फिटिंग लगाएंगे तो वो प्लेटें नहीं आएंगी बीच में और इजीली जो है हम फिटिंग लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने स्टार्टिंग में जो भी मेरी फिटिंग थी उतना मैंने प्लेन रखा है और उसके बाद मैंने यहाँ पे प्लेटें डालना स्टार्ट किया है, ठीक है जी। उम्मीद है आपको यहाँ तक कोई कन्फ्यूज़न नहीं हुई होगी। तो बस मैं इस तरीके से जो है जितना भी आपका कपड़ा हो उस अकॉर्डिंग आप यहाँ पे प्लेटें डाल लीजिएगा।
तो इसी तरीके से मैं सारी प्लेटें डाल लूँगी। अच्छा जी, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है मैंने प्लेटें डालनी है। साइड साइड से जो है मैंने कपड़ा प्लेन रखा हुआ है। एंड इसी तरीके से हम जो बैक वाला पार्ट है उसमें भी हम प्लेटें डाल देंगे। तो फाइनली फ्रंट और बैक दोनों में प्लेटें जो हैं वो डल चुकी हैं। अब हमें इसमें करनी है फिटिंग। तो आपकी जो भी फिटिंग है आपको इस तरीके से फिटिंग लगा लेनी है। अब आपको जहाँ से भी चाक खोलने हैं तो आप वहाँ से यहाँ पे चाक खोल सकते हैं। जिस तरीके से हम नॉर्मल कुर्ती में चाक बनाते हैं सेम वैसे ही हमें यहाँ पे चाक बनाने हैं। तो हम इसी तरीके से दोनों साइड की फिटिंग कर लेंगे। अच्छा, ये तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हो चुकी है दोनों साइड की फिटिंग। अब हमें क्या करना है, जिस तरीके से कुर्ती में हम नीचे की साइड चाक फोल्ड करते हैं वैसे ही हमने चाक फोल्ड कर लेने हैं। तो ये रहा इसका फाइनल लुक। मैंने यहाँ पे चाक फोल्ड कर ली है। उसके बाद जो है मैंने यहाँ पे डोरियाँ अटैच कर ली हैं। आप यहाँ पे डोरी में लटकन वगैरह भी स्टाइलिश लगा सकते हैं, जिससे लुक इसका थोड़ा और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा। मैंने इस कुर्ती को बिल्कुल प्लेन लुक दिया हुआ है क्योंकि प्लेन ही बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी एंड मुझे इसका कलर बहुत ज़्यादा पसंद आया, तो इसलिए मैंने इस कुर्ती को बनाने की सोचा था। एंड आई होप आपको ये कुर्ती पसंद आई होगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से मैंने जो है वो चाक फोल्ड किए हुए हैं। तो गाइस बहुत ही ईजी है एंड आप भी इस तरीके से प्लेन कुर्ती बना सकते हैं। और गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। साथ ही साथ आप इस चैनल से अगर जुड़ना चाहते हैं इसी तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे मेरी जो भी न्यू वीडियो हो वो आप तक पहुंच जाए। ठीक है जी, तो चलिए गाइस उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। तो इसी तरह की और भी वीडियोज़ के साथ मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.